सर्दी तो वैसे भी आई ही नहीं थी, इतनी कम सर्दी आई थी, ज़्यादा नहीं आई थी, तो गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं। अभी तक एज़ it is हमारे पास सेव है और ये बिल्कुल भी कहीं भी नहीं जा रहे हैं। ये उन्होंने अपने डॉल का झाड़ू बनाया है। डॉल तो संभालेंगी ही। हमें मैंने बनाए हैं कटलेट्स जो कि बहुत यम्मी है। यहाँ पर रखे रखे ही जो है इसमें से सामान गायब होना स्टार्ट हो गया है। कार और एरोप्लेन का खेल चल रहा है मोहम्मद अरहान का। अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और यहाँ पर जो कपड़े वॉश हुए थे वो आप तय बना कर रखे हैं। ये सर्दियों के कपड़े हैं क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा स्टार्ट हो गई है दो तीन दिनों से। सर्दी तो वैसे भी आई ही नहीं थी, इतनी कम सर्दी आई थी, ज़्यादा नहीं आई थी, तो गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं। तो अब बच्चे ये कपड़े नहीं पहन रहे हैं क्योंकि पहनते हैं तो बहुत ज़्यादा स्वेटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए सोच रही हूँ कि अब ये जो ज़्यादा मोटे कपड़े हैं ना, ये उठा कर रख दूँ और इस तरह की टी शर्ट्स वगैरह थोड़ी सी नॉर्मल हैं, ना मोटी है ना पतली हैं, तो सिर्फ ये इन लोगों को वेयर करवाऊँ। और ये जो है मैं फ़्रॉक अपनी स्टिच करूँगी, इसको अभी इनकम्प्लीट है ये, तो कंप्लीट होगी तो फिर दिखाऊँगी, अभी नहीं दिखानी, बिल्कुल भी नहीं दिखानी, क्रॉस। तो ये देखें, ये जो है अभी तक एज़ it is हमारे पास सेव है और ये बिल्कुल भी कहीं भी नहीं जा रहे हैं। ये बच्चे छेड़ेंगे तो कहीं ना कहीं जाएंगे। और यहाँ पर जो ये कपड़े हैं इनको उठा कर रखना है। अशलीना की एक चीज़ दिखानी थी, ये हमारी अशलीना ने झाड़ू की तिनकियाँ लेकर छोटे छोटे और इस तरीके से इस पर बांध लिए प्लास्टिक, और ये उन्होंने अपने डॉल का झाड़ू बनाया है। डॉल तो संभालेंगी ही, अब डॉल का ये जो हाउस उन्होंने डॉल का बनाया हुआ है मैं लेके चलती हूँ, दिखाती हूँ। वो लोग घर में नहीं है बच्चे, इसीलिए ज़रा उनकी चीज़ों पे मैं अभी आई हूँ। ये अशलीना का किचन है डॉल का, और यहाँ पर एक्स्ट्रा सामान है। और ये जो है डॉल का रूम टाइप कुछ बना हुआ है सामने, ये देख सकते हैं आप लोग, ये डॉल का एंट्रेंस, हाँ ये डोस डॉल हाउस रख के एंट्रेंस बनाया हुआ है। और ये भी किचन का ही कोई पोर्शन लग रहा है मुझे। और डॉल लेटी हुई है, मज़े से इंजॉय कर रही हैं। और यहाँ पर जो है डॉल का जो किचन है वो भी साफ़ किया है, डेली स्कूल से आके सफाई करती हैं यहाँ की, ये वाली झाड़ू से यूँ यूँ करके। आप सोचें ये कितना देर में उनकी झाड़ू लगती होगी, अल्लाह जाने।
2,000 years later.
में मैंने बनाए हैं कटलेट्स जो कि बहुत यम्मी है। ये जो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं डार्क कलर के, तो ये तो मैंने और अपने और हस्बैंड के लिए बनाए क्योंकि हम लोगों को थोड़े से ना क्रिस्पी टाइप पसंद है। और जो लाइट कलर में है ये बच्चों के हैं सारे।
और बहुत ही यमी है। ये दोनों साइड से नहीं, ये एक साइड से मैंने किए हुए हैं ताकि ना थोड़ा सा मज़े का लगे, कड़क कड़क सा क्रिस्पी सा टेस्ट आएगा तो मज़े का लगेगा। ये बना लिए हैं और इनको इस तरह से कवर, हाफ कवर करके, हाफ भी नहीं क्वार्टर, मैंने इस तरह फ्रिज में रख दिया है ऐसे। और अभी मैंने निकाला है आटा रोटी बनाने के लिए। चूल्हे की हालत देख सकते हैं आप लोग। ये जो मेरा बड़ा पतीला है ना, इसके खारा पानी की वजह से ना इसके नीचे से ये देखें ये जंग बन के ना उतर रहा है, तो मेरा जो पतीला है ना वो ख़राब हो रहा है। ये जंग बन के ना पतीला ख़राब हो रहा है। लाई स्टील का थी और निकला वो लोहे का। आप लोग इसकी हालत देख सकते हैं, ये लोहे का है, ये स्टील का नहीं है। तो अभी पहले मैं इसको साफ़ करूँगी, इसके बाद मैं रोटियाँ बनाऊँगी। रोटियाँ बनाने के बाद रूम में चलते हैं और फिर वहाँ बैठकर थोड़ी सी गपशप करते हैं। पहले मैं ये दिखा दूँ कि ग्रोसरी जो की थी मैंने रात को ग्रोसरी करके आई हूँ। सामान यहाँ पर रखा हुआ है। अभी एक्चुअली मुझे टाइम नहीं मिला इन सबको जगह पर रखने का, तो उनको जगह पर रखते हैं सब चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से। यहाँ पर रखे रखे ही जो है इसमें से सामान गायब होना स्टार्ट हो गया है। एज़ यूजुअल बच्चे हैं मेरे, ये देखें तो बच्चे खा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं चीज़ों को, ऐसी पड़ी हुई खुलेआम बच्चों की चीज़ें हैं। और स्कूल के लंच के लिए भी लेकर आई हूँ और मैं नेस्वीटा लाती हूँ बच्चों के लिए, अपने लिए पीने के लिए, लेकिन इस बार मैं ये लाई हूँ ऑल पर का न्यू वाला। मैं आपको इसका एक निकाल कर दिखाती हूँ कि ये किस तरह का है। रात को पिया था, मुझे ये पसंद आया है, टेस्ट भी बहुत अच्छा है इसका। ये देखें, वो वाला दूसरा फ्रिज में रखा है जो मैंने रात में पिया है, बच्चों ने पिया है। तो ये ऑल पर का है, ज़बरदस्त है। ये जो है प्रोटीन और कैल्शियम का है। ऑल पर का रेड कलर का होता है जो नॉर्मली मिल्क होता है, जो चाय और डिज़र्ट्स वगैरह या मिल्क शेक में यूज़ होता है। ये जो है प्रोटीन, हाई प्रोटीन है। तो मैंने सोचा ये ले लेती हूँ, अच्छा है। कैल्शियम भी टू हंड्रेड मिलीग्राम कैल्शियम है, विटामिन ए है, प्रोटीन, सोडियम, इसमें शुगर लेवल कम है। तो मुझे अच्छा लगा। वहाँ मैंने टेस्टिंग के लिए उन्होंने दिया था, मैंने टेस्ट किया इम्तियाज़ सुपर मार्केट में ना, तो मुझे अच्छा लगा, तो फिर मैं ये लेकर आ गई हूँ। इसके मैं चार कार्टन लाई हूँ क्योंकि माशाल्लाह मेरे बच्चे तीनों ही पीते हैं। तो अभी जो है बच्चों के ट्यूशन से लेने का टाइम हो गया है। बस मैं मुझे ना ये वाले बेर पसंद है, इस तरह के, इस तरह के नहीं अच्छे लगते, ये ज़्यादा थोड़े से पक जाते हैं ना तो ये मुझे नहीं अच्छे लगते। ये बच्चे खाते हैं थोड़े से पके हुए, और मैं इस तरह से थोड़ा सा येलो और ग्रीन होता है तो मैं वो खाती हूँ। अभी जो है मैं ये एक बेर खाऊंगी और उसके बाद बच्चों की छुट्टी हो जाएगी तो बच्चों को ट्यूशन से लेने जाना है। बाकी का व्लॉग हम बाद में बनाएंगे बच्चों के साथ। बच्चे आ गए ट्यूशन से और बच्चों के खेल स्टार्ट हो गए हैं। सबसे पहले तो ये मोहम्मद अरहान के खेल देखें, कार और एरोप्लेन का खेल चल रहा है मोहम्मद अरहान का। अरहान की कार भी चल रही है और एरोप्लेन भी चल रहा है, दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हैं अरहान की। और यहाँ पर अंशरा क्या कर रही हैं, अंशरा अलग खेल रही हैं अपनी डोल के साथ। और यहाँ पर अशरीना को देखें, ये अशरीना अलग खेल रही हैं, ये डोल को इस पे ये डोल बैठी हुई है शरीना की।
अंचल और मैं अपना खेल रहे हैं।
और अच्छा ये इस तरीके से इनका घर है डोल का।
अंचल और मैं एक साथ खेल रहे हैं।
वाह, वाली डोल भी है शलीना के हाथ में। मतलब ये है कि मेरे तीनों बच्चे जो हैं खेल में लगे हुए हैं और मेरा ड्रामा चल रहा है, लेकिन मैं ड्रामा नहीं देखूंगी। मैं अभी किचन जा रही हूँ रोटी बनाने, रोटी बनाऊंगी क्योंकि उस टाइम पर गैस नहीं आ रही थी, तो अब गैस आ रही है तो मैं पहले रोटी बना लेती हूँ और उसके बाद फिर मिलते हैं।
A few moments later.
मज़े से सो रही हैं दोनों। और वहाँ से मेरा बिल्लू मोहम्मद अरहान गायब है, बाहर है, खेल रहे हैं। अभी इतना टाइम हो गया फिर भी खेल में लगे हुए हैं। दोनों बच्चियाँ सो गई हैं मेरी। और वो देखें कपड़े कहाँ पड़े हुए हैं। मोहम्मद अरहान ने उससे मैं इस दराज से अपने पजामे निकाल के यहाँ फेंक दिए कि मैं ये नहीं पहनूंगा, मेरे लिए अच्छे वाले नए पजामे लेके आए। ये उनकी ज़िद है। वहाँ से बच्चों ने सारे टॉयज़ समेट के रख दिए हैं कि मम्मा हम सुबह आकर खेलेंगे। ये देख मोहम्मद अरहान ने ना इसकी अंशरा की डोल के ना हाथ वाथ तोड़ दिए। अब अंशरा ना रोई की सुबह उठेगी ना, ये देखें। और एक हाथ पता नहीं कहाँ फेंका इसने, इसका तो नहीं है ये हाथ, नहीं इसके तो दोनों हाथ हैं, पिन निकल के गिरी है इसकी डोल के सर में से, पता नहीं पिन क्यों लगाई है इसके सर में, अल्लाह जाने। ये मैं अशलीना का मेकअप बॉक्स है छोटा सा, रो रो के ज़िद करके लेके आई थी। जब ये अरहान के जितनी होंगी दो ढाई साल की थी, रो रो कर ये लेकर आई थी कि मुझे ना आपकी तरह मेकअप बॉक्स चाहिए, मुझे मेकअप रखना है। इसकी कीस भी थी, की पता नहीं कहाँ गुम हो गई है। और ये बस ये मेकअप बॉक्स बचा है, सलामत नहीं है, टूट फूट गया है थोड़ा बहुत सामान। ये देखें ना यहाँ से ये भी टूट गया है, टेप लगाई है मैंने। और ये भी इसका ना टूट गया है। तो बस मोहम्मद अरहान बाहर है, मैं अभी लेकर आती हूँ, अंदर सुलाना है। टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है, बच्चियाँ तो आठ बजे ही सो गई थी और अभी कोई साढ़े दस, पौने ग्यारह हो रहे हैं। तो मैं अपने व्लॉग का एंड यहीं पे करूँगी और ये जो इन्होंने फेंके हैं कपड़े उठा के रखूँ वापस से तय बना के। तो इंशाल्लाह कल नए व्लॉग के साथ मिलेंगे और आप लोगों को मेरे छोटे छोटे व्लॉग्स मिल रहे होंगे। बस इंगेजमेंट वाला ही बड़ा होगा व्लॉग, बाकी सात मिनट आठ मिनट के ही व्लॉग्स मिल रहे हैं क्योंकि मैं थोड़ा बिज़ी हूँ तो व्लॉग नहीं बना पा रही हूँ सही तरह से। इंशाल्लाह दो तीन दिन में जो है प्रॉपर व्लॉग्स मिलेंगे आप लोगों को। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखें। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।
A few inches later.
Mohammad Arhan सो गए और अशरीना इंशरा भी सो गई, बच्चे सो गए हैं। मैं अपने व्लॉग का एंड करूँगी। नए व्लॉग के साथ मिलेंगे तो मुझे अपनी बहुत सारी दुआ में याद रखिएगा। खुश रखें, खुश रहें, आपस में मिलजुल कर रहें, प्यार बांटें। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।